Good morning everyone. How are you all? I hope you all are doing well in your studies. तो today we will start class five maths. तो क्लास फाइव आपका जो मैथ्स है उसमें पहला चैप्टर है आपका मछली उछली। अगर आप इंग्लिश में इस बुक को पढ़ना चाहेंगे तो फिश टेल करके चैप्टर है, उसको भी आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इसका जो पहला पार्ट है देखते हैं इसमें क्या है। गहरे समुद्र में देखो प्यारी सी रंगीन मछलियाँ तैरती शांति से। तीन पंक्तियों में कही गई इस कविता को हाइकू कहते हैं। हाइकू एक जापानीज वर्ड है और इसमें प्रकृति के बारे में जो इस तरह की छोटी कविताएं, तीन लाइन की कविताएं जो होती हैं, उनको जापानीज में क्या कहते हैं, हाइकू कहते हैं। ओके, आ, तो एक और हाइकू यहाँ पे दे रखी है, उसको भी पढ़ते हैं। तालाब शांत स्थिर, मछली उछली और लौटी, तालाब लहरों से हिल गया, है ना। तो इसी तरह आपको भी मछली से रिलेटेड कोई कविता आती होगी, है ना। मछली जल की रानी है, वो तो सभी को ही आती होगी, तो आप भी उस कविता को सुना सकते हैं। यहाँ बच्चों के बनाए गए मछलियों के कुछ चित्र दिए जा रहे हैं। जब तुम मछली के बारे में सोचते हो तब मछली की कौन सी आकृति तुम्हारे दिमाग में आती है। ये देखो, अब ये चित्र कैसे दे रखे हैं। जैसे ये वाला ड्राइंग है, ये नव्यता कोई क्लास वन की है, उसने बनाया है, है ना। और ये वाला जो ड्राइंग है ये माया कक्षा चार की उसने बनाया है। और इसी तरह ये बच्चों ने क्या बना रखी है, अलग-अलग ड्राइंग। जैसे आप लोग भी हो, अलग-अलग तरह की ड्राइंग बनाते हो फिश की, ठीक है। तो आप जब मछली के बारे में सोचते हो तो आपके माइंड में क्या आता है, किस तरह की इमेज आपके माइंड में बनती है। और इसमें वो कह रहे हैं कि मछली का चित्र बनाने के लिए वर्ग और त्रिभुज का उपयोग करो, है ना। एक स्क्वायर और ट्रायंगल से मछली का चित्र बनाओ। तो आप कैसे बना सकते हैं, मैं आपको बना के दिखाती हूँ। एक, एक स्क्वायर बनाओ और उसके पीछे से एक ट्रायंगल बना के आप जो है उसको बना सकते हैं। देखो दिख रहा है, मैं आपको और क्लियर ला के दिखाती हूँ। ये देखो, ठीक है। तो आप इस तरह से क्या बना सकते हैं, त्रिभुज और वर्ग का उपयोग करके मछली का चित्र बना सकते हैं। अ, अपने आसपास कपड़ों पर, चित्रों में, दरी आदि पर मछली के डिजाइन ढूंढो, ठीक है। जो आपकी ड्रेसेस होती हैं, चादर होती हैं, उनमें अलग-अलग डिज़ाइन बने रहते हैं, तो हो सकता है कोई मछली का भी डिज़ाइन हो तो आप उसको ढूंढेंगे। मीन का अर्थ है मछली। मछली और मीनाक्षी का अर्थ हुआ वह लड़की जिसकी आंखें मछली जैसी हैं। यहाँ पे एक लड़की का चित्र दे रखा है और इसकी आईज आप ध्यान से देखिए तो कैसी हैं, आगे से बड़ी बड़ी और पीछे से पतली सी हैं। तो मीन मतलब क्या होता है, मछली, और जिसकी आंखें मछली के जैसी हों उसको क्या कहते हैं, मीनाक्षी, ठीक है। तो आप किसी अगर ऐसी आंख वाले को जानते हैं तो आप उसका नाम लिख सकते हैं।
एक ऐसा चेहरा बनाओ जिसकी आँखें मछली जैसी तो आप भी इसी की तरह कोई फेस बना सकते हैं जिसमें इसकी आईज कैसे बनाएँगे आप? फ़िश की तरह आईज बनाएँगे। मछली अलग अलग आकार की हो सकती है। सबसे छोटी मछली लगभग एक सेंटीमीटर लंबी होती है। तुम अधिक से अधिक कितनी लंबी मछली के बारे में सोच सकते हो, है ना? अलग कोई बहुत छोटी मछलियाँ होती हैं, कोई बड़ी मछलियाँ होती और वो कह रहे हैं कि सबसे छोटी मछली जो है वो एक सेंटीमीटर तो एक सेंटीमीटर देखो कितना छोटा होता है। मैं आपको स्केल से दिखाती हूँ, ये देखो वन सेंटीमीटर, आप अपने स्केल में देखना इतना छोटा होता है एक सेंटीमीटर, है ना? तो छोटी से छोटी मछली कितनी हो सकती है? वन सेंटीमीटर की हो सकती है। और जो बड़ी से बड़ी मछली है वो उससे कितना गुना बड़ी हो सकती है? तो इसमें बता रहा कि आपको बड़ी सी फ़िश की पिक्चर दिख रही है यहाँ पे, हाँ, ये है सबसे बड़ी मछली वेल शार्क। वास्तव में यह वेल नहीं है बल्कि एक बहुत बड़ी मछली है, ठीक है, यानी कि एक मछली जिसका आकार बहुत बड़ा होता है और ये और मछलियों से अलग होती है। वेल हमारी ही तरह नाक से सांस लेती है लेकिन मछलियों की नाक नहीं होती और वे पानी लेती हैं, हवा नहीं। देखो वेल में और और मछलियों में क्या अंतर है वो यहाँ पे बताया गया है। जैसे हम लोग नाक से सांस लेते हैं अपनी, तो ऐसी जो वेल होती है वो भी अपनी नाक से सांस लेती है, जबकि जो और मछलियाँ होती हैं उनकी नाक तो होती ही नहीं है, तो वो अपने गलफड़े होते हैं ना, गिल्स होते हैं जो उनके, वहाँ से सांस लेती हैं। तो वहाँ से कैसे वो पानी, आपने देखा होगा जब मछली तैर रही होती है तो पानी के बबल्स छोड़ती है, वो पानी के बबल्स कहाँ से आते हैं? वो पानी कहाँ से लेती है? पानी के द्वारा ही वो सांस लेती है। जो पानी में ऑक्सीजन हवा जो मौजूद होती है उसी से वो सांस लेती है। वेल बच्चों को जन्म देती है लेकिन मछली अंडे देती है, ये भी उसमें अंतर है और मछलियों से इसलिए भी अलग है। जैसे कि क्या होता है, वेल जो होती है वो बच्चों को जन्म देती है, जबकि जो बाकी मछलियां होती हैं वो क्या करती हैं, अंडे देती हैं। वेल शार्क बड़ी और खतरनाक दिखाई देती है पर किसी मनुष्य को नुकसान नहीं पहुंचाती, वे मनुष्य पर हमला नहीं करती। जो वेल होती है वो क्या करती है, कभी किसी मनुष्य को नुकसान नहीं पहुंचाती है, है ना। एक वेल शार्क 18 मीटर लंबी है। सोचो जरा, 18 मीटर कितनी बड़ी वेल होगी, जरा सोचो कितनी लंबी होगी। तुम्हारी लंबाई के लगभग 12 बच्चों को एक के ऊपर एक खड़ा करने से मिलने वाली लंबाई। अगर आपकी क्लास के जैसे बच्चे हैं उतने उतने 12 बच्चे खड़े कर दें तो तब जाके क्या बनेगी, एक वेल शार्क के बराबर लंबाई बन पाएगी। अंदाज लगाओ उसका वज़न कितना होगा। तो वज़न ये नहीं कि तुम जितना 12 बच्चों का वज़न होगा उससे भी कहीं ज़्यादा उसका वज़न होगा, लगभग 16,000 किलोग्राम। तो इमेजिन कर सकते हो आपका वज़न कितना होगा, ट्वेंटी फाइव थर्टी के जी होगा एक बच्चे का, है ना। लेकिन उसका वज़न कितना होता है, 16,000 किलोग्राम होता है।
अब ये बोल रहे हैं कि तुम्हारा वज़न कितना किलोग्राम है तो आपको जो इससे पिछला आपका वज़न मेज़र किया था, आप उसी को लिख सकते हैं, ट्वेंटी फाइव होगा या ट्वेंटी एट होगा या थर्टी होगा, है ना। और तुम्हारी तरह के बारह बच्चों का कुल वज़न कितना होगा, ठीक है ना। तो आप क्या करोगे, अपने वज़न को बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा आपका, और बच्चों का वज़न बारह बच्चों का वज़न आ जाएगा। व्हेल शार्क का वज़न तुम्हारे जैसे बारह बच्चों के कुल वज़न से कितना ज़्यादा होगा। सपोज आपका वेट थर्टी के जी है, है ना, और आपने क्या किया, थर्टी को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी आया और तीन सौ साठ है, और जबकि आप बारह बच्चों का वजन मिला के कितना हो गया, तीन सौ साठ किलो हो गया। और वेल का वजन वो बता रहे हैं सोलह हज़ार किलोग्राम है, तो सोलह हज़ार में से आप थ्री हंड्रेड सिक्सटी को माइनस करेंगे तो उतना आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लास फाइव के बच्चे, you are enough mature to do this. मछली की पूंछ। व्हेल और मछली में अंतर देखने के लिए उनकी पूंछों को ध्यान से देखो। तुम देख सकते हो कि मछली की पूंछ उसके शरीर पर सीधी खड़ी होती है, पर व्हेल की पूंछ दो पैरों के समान दिखाई देती है। क्या तुम तस्वीर में मछली को पहचान सकते हो? देखो, जो मछली की पूंछ होगी वो बिल्कुल सीधी होगी, हिलेगी नहीं, लेकिन जो व्हेल की पूंछ होती है वो दो पैर हमारे जैसे हिलते हैं वैसे ही हिल सकती है। तो इसमें हम देख सकते हैं ये जो ऑरेंज कलर की है तो फिश है, और ये जो ग्रे कलर की बनी है ये क्या है, व्हेल है। मछली का स्कूल, तो देखें मछली का स्कूल कैसा है। मछली समुद्र में बड़े-बड़े झुंडों में तैरना पसंद करती है, जिसे मछलियों का स्कूल कहा जाता है। जैसे आप लोग रहते हो ना एक ग्रुप में अपने स्कूल में, ऐसी मछलियाँ भी क्या रहती हैं, झुंडों में रहती हैं, और इसको इसलिए उनको उस मछलियों का स्कूल कहते हैं। झुंडों में होने के कारण उन्हें डर नहीं लगता, वे बड़ी मछलियों से सुरक्षित महसूस करती हैं। तो आप लोग भी जैसे कभी अकेले रहते हो या ग्रुप में रहते हो, कब सुरक्षित महसूस करते हो? ये ऐसे ही मछलियाँ भी होती हैं, जब वो ग्रुप में रहती हैं तो सुरक्षित महसूस करती हैं, फिर उन्हें बड़ी मछलियों का डर नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें क्या दे रखा है कि बड़ी मछलियों को डराने के लिए कुछ छोटी-छोटी मछलियाँ बहुत सारा पानी पीकर फूल जाती हैं और बड़ी दिखाई देती है। अब कुछ मछलियाँ क्या होती हैं, होती तो छोटी हैं लेकिन वो पानी पी लेती हैं। अब ये देख रहे हो ये नीला डॉट है ना, इसने पानी पिया, थोड़ा और पानी पिया तो इसका आकार बढ़ गया, फिर इसने खूब सारा पानी पिया तो इसका आकार बढ़ गया। थी तो ये छोटी मछली, लेकिन पानी पी पी के इतना फूल गई कि इसका आकार बड़ा दिखाई देने लग गया। जिंसी ने मछली के चित्र बनाने के लिए नीचे दी गई आकृतियों का उपयोग किया। अब तुम भी इन आकृतियों का उपयोग नीचे दिए गए अलग-अलग समुद्री जानवर बनाने के लिए करो। ठीक है, अब उसने क्या किया, मछली बनाने के लिए उसने एक ट्रायंगल ले लिया, एक ये वाला शेप ले लिया, और यहाँ पे क्या है, अलग-अलग समुद्री जानवर दे रखे हैं, समुद्री अर्चिन दे रखा है, लॉबस्टर दे रखा है, ठीक है ना, ईल दे रखी है। और आप क्या कर सकते हो, इन जानवरों को इनकी शेप लेके, ये जो अलग-अलग शेप दे रखी है ना, कोई सर्कल दे रखी है, ओवल दे रखी है, ट्रायंगल दे रखी है, इनसे आप क्या कर सकते हैं, इन समुद्री जानवरों को बना सकते हैं।